रोजगार के मुद्दे पर जब आप वोटरों को फेस करेंगे, खास कर यूथ को फेस करेंगे, तो उसका खामियाजा भी आपकी सरकार को उठाना। मधुपुर election में बिजी खुद को रखना वो सरकार से एक चूक हो गई, या फिर जैसे पूरे देश से चूक हुई कि सेकेंड लेयर को भाप नहीं पाए कि कितना घातक होगा, वो वही इम्प्लीमेंट पूरे देश का जो है jharkhand में भी। रूपा तिर्की मामला क्या वाकई में लग रहा है सरकार से एक चूक हो गई? एक लंबा समय चला गया जब एक खास करके समाज को विरोध करने का मौका दी सरकार।
बहुत बहुत खराब करके हम लोगों को विरासत में इस ये इस राज्य का सत्ता लोगों ने सौंपा है। उस उलझन को सुलझाने में थोड़ा समय ज़रूर लगेगा।
इरफान कहते हैं कि बधाई हो, मुख्यमंत्री ने स्वास्थ्य मंत्री की कमी महसूस नहीं होने दी, तो इसको भी हेल्दी कंपटीशन माना जाए इरफान और स्वास्थ्य मंत्री के बीच। jharkhand में कोरोना का दूसरा लहर अब शांत पड़ रहा है। धीरे धीरे क्षेत्र के विधायक ranchi की ओर फिर से वापस आ रहे हैं, मतलब राजनीति और अपने क्षेत्र की समस्या से मुख्यमंत्री को अवगत करा रहे हैं। कुछ दिन पहले ही कांग्रेस के तमाम विधायक जाकर मुख्यमंत्री से भी मिले। ये क्या हो सकता है इतने देर का गैप के बाद शिष्टाचार मुलाकात या उन अपने क्षेत्रों की समस्या को बताया। लेकिन एक सबसे अहम बात यह हुई कि कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष से कांग्रेस के वो विधायक जो एसटी मोर्चा से आते हैं या एसटी विधायक हैं, वो लोग मुलाकात किए और कई मुद्दों पर रखा। हमारे साथ दीपिका पांडे हैं और ये बताएंगी आपको कि इस पूरे कोरोना काल में सेकेंड फेज में आप लोग की चूक कहाँ हुई। मधुपुर election में बिजी खुद को रखना वो सरकार से एक चूक हो गई, या फिर जैसे पूरे देश से चूक हुई कि सेकेंड लेयर को भाप नहीं पाए कि कितना घातक होगा, वो वही इम्प्लीमेंट पूरे देश का जो है jharkhand में भी।
देखिए, सेकंड लहर का प्रकोप होने वाला है वो मधुपुर चुनाव के दौरान ही पता चल गया था। और मुझे याद है कि वहाँ से स्वास्थ्य मंत्री इमीडिएटली चुनाव प्रचार छोड़ करके ranchi का रुख किए थे और जो ज़रूरी काम और निर्णय लेने चाहिए थे सरकार को, वो काम उस चुनाव चुनावी रैली के बीच ही शुरू हो गया था। जबकि मोदी जी बंगाल में लगातार रैलियां कर रहे थे और मधुपुर चुनाव के बाद भी ये सेकेंड वेव का जब चरम था तो भी तब तक वो रैली करते रहे जब तक वो यह नहीं देख लिए कि हाँ अंतिम फेज़ का जो है एक रैली उन्होंने अपनी कैंसिल नहीं की। हम लोगों के लीडर राहुल गांधी जी ने अपनी चुनावी सभाओं को कैंसिल किया उस प्रकोप को समझते हुए।
jharkhand में इतना ज़्यादा लोगों की मौत हो गई कोरोना की वजह से, संख्या काफ़ी ज़्यादा है, आ, बचे भी काफ़ी ज़्यादा लोग।
तो क्या सरकार को बतौर मार्क्स दीजिएगा तो कितना दीजिएगा, सौ में कितने प्रतिशत काम कर?
देखिए, हम लोग सत्ता में हैं, खुद को मार्क्स देना काम हमारा नहीं है, लेकिन एक एक मौत जो भी हुआ वो बहुत दुखद है। लेकिन अगर आप आसपास के अन्य राज्यों पर अगर नज़र डालेंगे तो आप देखेंगे कि यह संख्या की अगर कंपेयर करेंगे तो रेशियो आप बहुत अधिक पाएंगे। ना सिर्फ मृत्यु बहुत ज़्यादा अन्य भाजपा शासित राज्यों में हुई, बल्कि जो कंट्रोल होना चाहिए था, ranchi में अगर परेशानी लोगों को हुई तो मुझे लगता है 10-12 दिन की अफरा तफरी थी और उस बीच में सरकार ने हर वो प्रयास करके पर्याप्त मात्रा में वो ऑक्सीजन बेड हो, चाहे दवाइयाँ हो, चाहे लोगों को खाने पीने भोजन की व्यवस्था करनी हो, उस पर सरकार ने तुरंत नियंत्रण किया। और एक मिसाल पहले वेव में भी जिस तरीके से सरकार ने और hemant soren जी के नेतृत्व में काम किया था, वही आपको दोबारा इस लहर के समय देखने को मिला। समय पर लॉकडाउन किया गया, ज़रूरत पड़ी तो उस और स्थिति संभली तो उसमें अनलॉक भी एक एक करके किया जा रहा है। तो मुझे लगता है कि एक विपरीत परिस्थिति में जिस तरीके से काम करना चाहिए था हम लोगों की सरकार को, वो हुआ है। कोरोना वैक्सीन जो 18 से 45 अपने लोगों को सुरक्षित करने की बात थी, तो jharkhand सरकार ने यह भी सुनिश्चित किया कि हम अपने वैसे खर्च करके आ, सरकार में जो सरकार यह सुनिश्चित करेगी कि हमारे राज्य के सारे लोग सुरक्षित हों। इस दौरान भी किस तरह से फेडरल स्ट्रक्चर को डिस्टर्ब करने का या जो व्यवस्था केंद्र सरकार की तरफ से साथ सहयोग मिलना चाहिए था, राज्य राज्य के टैक्स के पैसे से जो वैक्सीन हम लोगों को मिलना चाहिए था वो नहीं मिल रहा था।
रूपा तिर्की मामला क्या वाकई में लग रहा है सरकार से एक चूक हो गई? एक लंबा समय चला गया जब एक खास करके समाज को विरोध करने का मौका दी सरकार।
जिस वक्त यह घटना हुई, आप भी जानते हैं कि कोरोना की लड़ाई में सब लोग परेशान थे और हम लोगों ने शायद ही कोई ऐसा व्यक्ति होगा जो सरकार में रहते हुए भी जो भावना थी रूपा के गार्जियन की, उनके परिवार से जुड़े लोगों के, उनके साथियों की, हम लोग सभी लोगों ने मांग किया कि पारदर्शी तरीके से जांच होनी चाहिए। इस बारे में मैं खुद अपने क्षेत्र में थी, करीब दो महीना पूरा होने पर हम ranchi आए और कल मैं पहली बार जब इस सेकेंड वेव के बाद सीएम से मिली तो उन्होंने अपने मंशा को बहुत साफ बताया कि देखिए, अब सिर्फ बयान कर देने देना काम हमारा नहीं है, भाजपा राजनीति करने के लिए किसी भी स्तर तक जा सकती है, लेकिन क्योंकि हम सरकार में हैं, ये हमारी जिम्मेदारी है कि उस बच्चे को न्याय मिलना चाहिए, उसके परिवार के साथ जो है जस्टिस होनी चाहिए।
क्या कांग्रेस के जो खासकर आदिवासी विधायक हैं, मधु कोड़ा पूर्व सीएम, वो तमाम लोग प्रदेश अध्यक्ष से मिले तो एक सरकार पे दबाव बना। कांग्रेस की दबाव में क्या यह निर्णय लिया गया न्यायिक जांच का?
देखिए, कांग्रेस सरकार का हिस्सा है। कांग्रेस दबाव बनाने के लिए नहीं, बल्कि जब जहाँ ज़रूरत होगी कांग्रेस अपने नेताओं के माध्यम से इस बात को भी मुझे पूरा भरोसा है। उसमें उस बैठक की हिस्सा तो नहीं थी मैं, लेकिन ये तमाम बातें चर्चा में आई, इसकी जानकारी थी। और वो कांग्रेस में जो ट्राइबल है, नॉन ट्राइबल है, जितने भी लोग थे, किसी एक विशेष वर्ग की बात तो कांग्रेस नहीं करती है, सबको साथ लेकर के चलें। और ख़ास करके जो कमज़ोर वर्ग है उसके साथ जहाँ कहीं न्याय की बात होनी हो उसके लिए हम हम लोगों के लीडर का आदेश है, उनका मार्गदर्शन है हम लोग को, उन लोगों के लिए लड़ने के लिए, वो काम भी इस आ, मामले में हुआ है।
अब जब सीएम से आप लोग मिल लिए, बता दिया, पाँच साल के बाद एग्ज़ाम में आप लोग को फिर से बैठना है, आपका एग्ज़ाम टलेगा नहीं, या ही नहीं कि आपके बैक रिमार्क्स से आपको मार्क्स दे के प्रमोट कर दिया जाएगा। क्या रोजगार के मुद्दे पर जब आप वोटरों को फेस करेंगे, खास कर यूथ को फेस करेंगे, तो उसका खामियाजा भी आपकी सरकार को उठाना पड़ेगा?
पांडे जी, हम लोग एग्ज़ाम के पहली रात तैयारी करके एग्ज़ाम देने वाले विद्यार्थी नहीं हैं। हम लोग पाँचों साल पढ़ाई करने वाले, और ये हो सकता है कि किस विषय को हम लोग किस वक्त पढ़ रहे हैं वो उस समय की प्राथमिकता को देखते हुए, लेकिन हर विषय में हम लोग अपनी पढ़ाई को लगातार करेंगे, पाँच साल करेंगे और पाँचवें साल रोज़गार का मुद्दा हो, चाहे वो यहाँ के जो प्रवासी मजदूर हैं उन लोगों के पलायन को रोकने की बात हो, यहाँ की महिलाओं के को आगे बढ़ाने की बात हो, ये तमाम इस तरह के मुद्दे विषयों पर हम लोग पढ़ाई भी कर रहे हैं, आगे भी करेंगे और परीक्षा भी पास करेंगे।
लेकिन अभी फ़िलहाल तो दिख रहा है नौकरियां जा रही हैं, मिल नहीं रही।
देश में पिछले सात साल में रिकॉर्ड बेरोज़गारी का दर है, jharkhand उससे अछूता नहीं है, लेकिन हम लोग यहाँ परिस्थिति बनाने की कोशिश कर रहे हैं कि इस विपरीत परिस्थिति में भी जितने से ज़्यादा से ज़्यादा हम लोग नौकरियों का सृजन कर सकें, वो हम लोग का प्रयास है। और मुझे पूरा भरोसा है कि इस विपरीत परिस्थिति में भी जो बेस्ट हो सकता है वो jharkhand स्टेट पे होगा।
एक मामला फंसेगा स्थानीय नीति को लेकर, ढाई साल से ऊपर हो गए, मतलब मान लीजिए कि डेढ़ साल से ऊपर हो गए। अब जब तक वो परिभाषित नहीं करेंगे नौकरी नहीं निकलेगी, वैकेंसी नहीं होगी।
जो तमाम परेशानियां हैं पांडे जी, आप आ, समस्या भी बता रहे हैं और कहाँ परेशान आ, किन बातों की वजह से निर्णय आगे नहीं बढ़ रहे हैं, आ, ये भी आप बता रहे हैं। महागठबंधन की सरकार कोई ऐसी गलती नहीं करना चाहती है, वो चाहे स्थानीय नीति के मामले में हो, चाहे niyojan niti के मामले में हो। हम बिना पढ़े एग्ज़ाम दे करके फिर हाई कोर्ट में उसका निर्णय आ जाए और परेशानियां बढ़ें, ऐसी परिस्थिति नहीं चाहते। बहुत बहुत ख़राब करके हम लोगों को विरासत में इस ये इस राज्य का सत्ता लोगों ने सौंपा है। उस उलझन को सुलझाने में थोड़ा समय ज़रूर लगेगा, लेकिन हमारी नीतियाँ, वो पॉलिसी चाहे यूथ के मामले में हो, चाहे महिलाओं के मामले में हो, ट्राइबल्स के लिए हो, या इस राज्य से जुड़े हुए हर लोगों के बारे में जो नीतिगत फैसले हैं, वो सरकार समय तो ले रही है लेकिन सही फैसले लेगी।
एक आखिरी सवाल, एसटी वोट को लेकर क्या अब शुरू हो गया है जेएमएम और कांग्रेस के बीच कोल्ड वार, कि कौन कितना अपनी ओर करे, क्रिश्चियन वोट हो या एसटी वोट?
देखिए, ये पता नहीं इस तरह की बातें कहाँ से आती हैं। सरकार में हम लोग महागठबंधन में बहुत एकजुट होकर के काम कर रहे हैं और जो समाज का कमज़ोर वर्ग है वो कांग्रेस की भी प्राथमिकता रही है और इसे अभी वोट से जोड़ करके देखने, अभी तो दूसरा ही साल है हमारे आ, सरकार का, अभी कितने काम, जनता की कितनी उम्मीदों को पूरा करना हम लोगों के आ, करना हम लोगों का काम है। चुनाव की राजनीति मुझे लगता है अंतिम साल में होगी और आ, दो अलग संगठन हैं हम लोग, हर कोई अपना प्रयास करता है कि अपने संगठन को मजबूत करें, तो इसे हेल्दी मानना माना जाना चाहिए, इसे किसी तरह के कन्फ्लिक्ट को नहीं समझना चाहिए।
इरफान कहते हैं कि बधाई हो, मुख्यमंत्री ने स्वास्थ्य मंत्री की कमी महसूस नहीं होने दी, तो इसको भी हेल्दी कंपटीशन माना जाए इरफान और स्वास्थ्य मंत्री के बीच।
देखिए, इरफान जी के बारे में मैं कुछ कहना नहीं चाहूँगी, उनके बारे में टिप्पणी करना मेरा सही नहीं हुआ। मुझसे सीनियर हैं और दो बार के विधायक हैं, किसी के बारे में व्यक्तिगत टिप्पणी मैं नहीं करना चाहती।
ठीक है, तो सरकार ऐसा काम कर रही है कि जब पाँच साल के बाद एग्ज़ाम देने जाएगी तो उनके पास सारे सब्जेक्ट का बाकायदा तैयारी रहेगा, हर मुद्दे पर मतलब वो जनता के साथ आंख में आंख डालकर ये बता पाएगी कि हाँ हमने पाँच साल में इतना मेहनत किया, इसलिए आप फिर से मेहनताना दीजिए। शुक्रिया।
Thefollowup.in. Like, share, and subscribe. www.thefollowup.in.